नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के सभी प्रश्न करने वाले जो एसएससी के एग्जाम के साथ साथ रेलवे के एग्जाम में भी बार बार प्रश्न पूछा गया है। और ये जो एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है, क्योंकि ये जो एसएससी के एग्जाम या रेलवे के एग्जाम कोई भी एग्जाम हो, इसमें जो है राष्ट्रीय भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस से एक दो प्रश्न जरूर पूछा ही जाता है, चाहे वो अधिवेशन से हो या इसमें कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट है उससे पूछा जाता है। इसलिए वीडियो महत्वपूर्ण होने वाला है, तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले अगर बात करें भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का, जो इंग्लिश में आईएनसी कहा जाता है, इंडियन नेशनल कांग्रेस कहा जाता है, इसकी स्थापना जो है अठारह सौ पचासी में किया गया था, अट्ठाईस दिसंबर अठारह सौ पचासी किया गया था। इसके संस्थापक कौन हो जाएंगे? एओ होम हो जाएंगे। अगर स्थापना पूछा जाए कौन सा जगह पर, गोकुल दास तेजपाल संस्कृत कॉलेज बम्बई यानी कि वर्तमान मुंबई में इसकी स्थापना किया गया था। और प्रथम अधिवेशन कब हुआ था? दिसंबर अठारह सौ पचासी में हुआ था। और इसके प्रथम अध्यक्ष जो थे उमेश चंद्र बनर्जी थे। इसमें बहत्तर प्रतिनिधियों ने पहली जो इसके गठन हुआ था उसमें भाग लिया था। इस बात को भी याद रखिएगा, बहत्तर प्रतिनिधि। अगर बात करें इसके कुछ लक्ष्य का, तो ब्रिटिश सरकार के साथ सहयोग करते हुए भारतीयों के अधिकारों और स्वतंत्रता के लिए संघर्ष करना था। कार्यशैली जो है प्रारंभ में वैधानिक सुधार और संवैधानिक उपायों द्वारा कार्य करना था। देखिए, इसमें कुछ सब्जेक्ट के कुछ कर, कवर करने के बाद इसका जवाब जितने भी एग्जाम में पूछेगा प्रश्न वो भी करेंगे लास्ट में, इसलिए ये वीडियो पहले ऊपर का जो है सब्जेक्ट जरूर पढ़ लीजिए। अगर बात करें इसकी प्रारंभिक मांग का, तो प्रशासनिक सुधार, भारतीयों के लिए उच्च प्रशासनिक पदों पर नियुक्ति, शिक्षा का प्रसार और भारतीयों के लिए आर्थिक सुधार और उन्नति के उपाय इसमें मांगा गया था। अगर बात करें इसके कुछ महत्वपूर्ण अधिवेशन और घटनाएं का, तो कलकत्ता अधिवेशन जो उन्नीस सौ ग्यारह में हुआ था, इसमें पहली बार राष्ट्रगान गाया था। ये सब डायरेक्ट डायरेक्ट प्रश्न पूछा जाता है, कौन से अधिवेशन में पहली बार राष्ट्रगान गाएगा? कलकत्ता अधिवेशन उन्नीस सौ ग्यारह। दूसरा देखिए लाहौर अधिवेशन जो उन्नीस सौ उनतीस में हुआ था और ये लाहौर में हुआ था। इसके अध्यक्ष जो है जवाहरलाल नेहरू थे। और इसमें जो है पूर्ण स्वराज का प्रस्ताव पारित किया गया था और ये जो है छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ तीस को स्वतंत्रता दिवस के रूप में मनाने का भी निर्णय लिया गया था। कराची अधिवेशन ये जो उन्नीस सौ इकतीस में हुआ था, इसके अध्यक्ष जो है सरदार वल्लभ भाई पटेल थे। इसमें जो मौलिक अधिकार और आर्थिक नीति पर प्रस्ताव पारित किया गया था और यह जो है गांधी इरविन समझौते की पुष्टि भी किया था। नेक्स्ट देखिए हरिपुरा अधिवेशन जो है उन्नीस सौ अड़तीस में हुआ था, इसके अध्यक्ष जो है सुभाष चंद्र बोस थे और राष्ट्रीय योजना समिति का गठन भी किया गया था। त्रिपुरी अधिवेशन देख लीजिए, ये भी इंपॉर्टेंट है, ये उन्नीस सौ उनचालीस में हुआ था। इसके अध्यक्ष भी सुभाष चंद्र बोस थे। द्वितीय विश्व युद्ध के संदर्भ में महात्मा गांधी और कांग्रेस का रुख था। इसमें बोस ने पट्टाभी सीतारामैया को हरा दिया था। इसमें जो है सुभाष चंद्र बोस ने पट्टाभी सीतारामैया को हरा दिए थे। कलकत्ता अधिवेशन देख लीजिए, इसमें जो है महात्मा गांधी ने खिलाफत के साथ साथ स्वराज के समर्थन में असहयोग आंदोलन चलाने के लिए नेताओं को राजी किया था। फैजपुर अधिवेशन यह जो उन्नीस सौ सैंतीस में हुआ, इसमें जो है पहली बार किसी गांव में कांग्रेस अधिवेशन का आयोजन हुआ था, इंपॉर्टेंट याद रखिएगा। सूरत अधिवेशन जो उन्नीस सौ सात में हुआ था, इसमें जो है कांग्रेस के दो दलों में विभाजन हुआ था, नरमपंथी और गरमपंथी में अलग अलग हो गया था। लखनऊ अधिवेशन जो उन्नीस सौ सोलह में हुआ था, इसमें नरमपंथी और गरमपंथी नेताओं के बीच पुनर्मिलन हो गया था। और लखनऊ समझौता भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस और मुस्लिम लीग के बीच हुआ था और इसके अध्यक्ष कौन थे? अंबिका चरण मजमूदार थे। अगर बात करें भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का पहला अधिवेशन अठारह सौ पचासी में बम्बई में हुआ था, इसके अध्यक्ष जो है उमेश चंद्र बनर्जी थे। अगर बात करें अन्य महत्वपूर्ण तथ्य के तो स्वदेशी आंदोलन जो है कांग्रेस के नेतृत्व में विदेशी वस्तुओं और वस्तुओं का बहिष्कार था। गांधी जी का आगमन जो उन्नीस सौ पंद्रह में हुआ था, गांधी जी के आगमन के बाद कांग्रेस के कार्य प्रणाली में अहिंसात्मक आंदोलन का समावेश हो गया था। खिलाफत आंदोलन जो है मुस्लिमों के समर्थन में कांग्रेस का आंदोलन, जिसने हिंदू मुस्लिम एकता को बढ़ावा दिया। भारत छोड़ो आंदोलन उन्नीस सौ बयालीस महात्मा गांधी के नेतृत्व में कांग्रेस द्वारा भारत छोड़ो का आह्वान किया गया था। पहली अगर बात करें इसके प्रमुख अध्यक्ष और योगदान का, तो पहले अध्यक्ष उमेश चंद्र बनर्जी हो जाएंगे, पहली भारतीय महिला अध्यक्ष सरोजिनी नायडू हो जाएंगी, पहले यूरोपीय अध्यक्ष जॉर्ज यूल हो जाएंगे और स्वतंत्र भारत में पहली महिला अध्यक्ष इंदिरा गांधी हो जाएंगे। ये सभी इंपॉर्टेंट फैक्ट है, याद रखिएगा। से पहले एक छोटा सा इन्फॉर्मेशन, टेक्स्ट बुक का जो है पासपोर्ट का जो है सीजन चल रहा है, आपको जो टेक्स्ट बुक पासपोर्ट जो है मात्र चार सौ उनचालीस में मिल जाएगा। इसका लिंक जो है मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप जाके परचेज कर लीजिएगा। ये आपको जो है चार सौ निन्यानवे दिखेगा, लेकिन आप कूपन कोड जो है एक्स पी बासठ उनसठ जो है आप ट्राई कीजिएगा तो आपको मात्र ये जो है चार सौ उनचालीस में मिल जाएगा। लिंक जो है वीडियो को डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, आप जाकर जरूर परचेज कर लीजिए, क्योंकि जब तक आप मॉक नहीं देंगे तब तक आपको पता नहीं चलेगा कैसे कैसे प्रश्न पूछे जाते हैं। सभी प्रीवियस पेपर के साथ साथ आपको मॉक भी मिल जाएगा। और आपको जो है एसएससी के अलावा सभी एग्जाम जैसे रेलवे का, साथ में स्टेट एग्जाम, जितने भी एग्जाम होते हैं सभी का मॉक टेस्ट मिल जाएगा। जाकर जरूर परचेज करके मॉक टेस्ट जरूर दीजिएगा। आप जिनका भी एग्जाम है, जो चीज़ का भी एग्जाम है, उन सभी का मॉक मिल जाएगा, जाकर परचेज करके जरूर कर लीजिएगा। और अगर कूपन कोड जो ये आपको इनवैलिड बता रहा है तो आप न्यू नंबर से ट्राई कर लीजिएगा, आपको मिल जाएगा। ठीक है, जिनका भी इनवैलिड बताएगा वो आप न्यू नंबर से ट्राई कर लीजिएगा। चलिए टॉपिक पर वापस आते हैं। अब चलिए जितने भी अधिवेशन हुए वो सभी कवर कर लेते हैं, क्योंकि इससे प्रश्न बार बार पूछा जाता है। सबसे पहला देखिए, पहला अधिवेशन जो है 28 दिसंबर अठारह सौ पचासी को बम्बई में होता और इसके अध्यक्ष जो है उमेश चंद्र बनर्जी थे। दूसरा जो हुआ था अठारह सौ छियासी में, यह कलकत्ता में हुआ था, इसके जो अध्यक्ष दादा भाई नौरोजी थे। तीसरा अठारह सौ सतासी में हुआ था, मद्रास में हुआ था, इसके अध्यक्ष बदरुद्दीन तैयब जी और ये प्रथम मुस्लिम राष्ट्रपति थे। इससे प्रश्न पूछा जाता है, याद रखिएगा। उसके बाद देखिए अठारह सौ अट्ठासी में इलाहाबाद में होती, इसके अध्यक्ष जो है जॉर्ज यूल थे और ये प्रथम अंग्रेज राष्ट्रपति थे।
अठारह सौ नवासी वाला बम्बई में होता, इसके जो है सर विलियम वेडरबर्न थे और ये पांचवें नंबर का अध्यक्ष का सत्र था। अठारह सौ नब्बे में जो है ये छठा था और इसके जो है कलकत्ता में होता, इसके जो अध्यक्ष फिरोज शाह मेहता थे। अठारह सौ इक्यानवे में नागपुर में हुआ था, इसके अध्यक्ष पी आनंद चार्लू थे। अठारह सौ बिरानवे का देख लीजिए, यह इलाहाबाद में हुआ था, इसके अध्यक्ष बोमेश चंद्र बनर्जी था और ये जो आठवीं बार का सत्र था। अठारह सौ तिरानवे में लाहौर में हुआ था, इसके अध्यक्ष दादा भाई नौरोजी थे। देखिए इसमें कुछ इंपॉर्टेंट है जो मैं स्टार लगा दूंगा और बाकी सभी जो बार बार नहीं पूछा जाता है उसको इग्नोर करके चलिएगा, या तो आप याद भी कर सकते हैं, धीरे धीरे आप प्रैक्टिस कीजिएगा तो आपको सारे याद हो जाएगा, लेकिन इंपॉर्टेंट को याद छोड़ना नहीं है। नेक्स्ट देखिए अठारह सौ चौरानवे वाला मद्रास में हुआ था, इसके जो अध्यक्ष अल्फ्रेड वेब थे और ये दसवें नंबर का सत्र था। अठारह सौ पंचानवे वाला पुणे में हुआ था, इसके अध्यक्ष सुरेंद्र नाथ बनर्जी थे। अठारह सौ छियानवे वाला कलकत्ता में हुआ था, इसके अध्यक्ष रहीमतुल्ला एम सियानी थे। इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। अठारह सौ सत्तानवे वाला अमरावती में हुआ था, सी शंकरन नायर इसके अध्यक्ष थे। अठारह सौ अंठानवे वाला मद्रास में हुआ था, इसके अध्यक्ष आनंद मोहन बोस थे। इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। अठारह सौ निन्यानवे वाला लखनऊ में हुआ, इसके अध्यक्ष रोमेश चंद्र दत्त थे। उन्नीस सौ का देखिए, यह लाहौर में होते, इसके अध्यक्ष एन जी चंद्रवारकर थे। उन्नीस सौ एक में कलकत्ता में हुआ था, इसके अध्यक्ष दिनेश एडुलजी वाचा थे। उन्नीस सौ दो वाला अहमदाबाद में होते, इसके अध्यक्ष सुरेंद्र नाथ बनर्जी थे। उन्नीस सौ तीन वाला मद्रास में होते, इसके अध्यक्ष लाल मोहन घोष थे। उन्नीस सौ चार वाला बम्बई में होते, इसके अध्यक्ष सर हेनरी कॉटन थे। उन्नीस सौ पाँच वाला बनारस में होते, इसके अध्यक्ष गोपाल कृष्ण गोखले थे। इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। उन्नीस सौ पाँच वाला वाराणसी या बनारस में होता है, इसके अध्यक्ष गोपाल कृष्ण गोखले थे। ये जो है इक्कीसवें नंबर का सत्र था। उन्नीस सौ छह वाला कलकत्ता में होता, इसके अध्यक्ष दादा भाई नौरोजी थे। इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। उन्नीस सौ सात वाला सूरत में होते, इसके अध्यक्ष रास बिहारी घोष थे और ये इंपॉर्टेंट है और ये जो है सत्र निलंबित हो गया था, ये भी इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। उन्नीस सौ आठ वाला मद्रास में होते, इसके अध्यक्ष रास बिहारी घोष हो जाएंगे। उन्नीस सौ नौ वाला लाहौर में होते, इसके अध्यक्ष मदन मोहन मालवीय थे। इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। उन्नीस सौ नौ वाला लाहौर में मदन मोहन मालवीय इसके अध्यक्ष हो जाएंगे। उन्नीस सौ दस में जो है इलाहाबाद में होते, इसके अध्यक्ष सर विलियम वेडरबर्न थे। उन्नीस सौ ग्यारह वाला कलकत्ता में होते, इसके अध्यक्ष बिशन नारायण डार थे। इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। उन्नीस सौ बारह वाला बांकीपुर में हुआ था, इसके अध्यक्ष रघुनाथ नरसिंहा मुधोलकर थे। इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। उन्नीस सौ तेरह वाला कराची में होता है, ये इसके अध्यक्ष जो है नवाब सैयद मोहम्मद बहादुर थे। उन्नीस सौ पंद्रह वाला बम्बई में होता, इसके अध्यक्ष सत्येंद्र प्रधान प्रसाद सिन्हा थे। उन्नीस सौ सोलह वाला लखनऊ में होता, इसके अध्यक्ष अंबिका चरण मजमूदार थे। इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। उन्नीस सौ सत्रह वाला कलकत्ता में होता, इसके अध्यक्ष एनी बेसेंट थे। इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा।
उन्नीस सौ अठारह में जो दिल्ली में होती इसके अध्यक्ष मदन मोहन मालवीय थे, इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। उन्नीस सौ उन्नीस वाला अमृतसर में होती, इसके अध्यक्ष मोतीलाल नेहरू थे, ये भी इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। उन्नीस सौ बीस वाला नागपुर में हुआ था, इसके अध्यक्ष है श्री विजय राघवाचार्य थे, इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। उन्नीस सौ इक्कीस वाला अहमदाबाद में होते, इसके अध्यक्ष हकीम अजमल खान थे। उन्नीस सौ बाईस वाला गया में हुआ, इसके अध्यक्ष देशबंधु चित्तरंजन दास थे, इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। उन्नीस सौ चौबीस वाला बेलगांव में हुआ था कर्नाटक में, इसके अध्यक्ष महात्मा गांधी थे, इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। उन्नीस सौ छब्बीस में गुवाहाटी में हुआ, इसके अध्यक्ष एम श्रीनिवास अयंगर थे। उन्नीस सौ सत्ताईस वाला मद्रास में हुआ, इसके अध्यक्ष एम के अंसारी थे। उन्नीस सौ अट्ठाईस वाला कलकत्ता में हुआ, इसके अध्यक्ष मोतीलाल नेहरू थे, इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। उन्नीस सौ उनतीस वाला ये जो लाहौर में हुआ था, इसके अध्यक्ष जो है पंडित जवाहरलाल पंडित जवाहरलाल नेहरू थे, इसलिए याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट यहाँ पर छूट गया है, टाइपिंग मिस्टेक हो चुका है। उन्नीस सौ छियालीस वाला जो है मेरठ में होता है, इसके अध्यक्ष जेपी कृपलानी थे। उन्नीस सौ चौंतीस वाला जो है बम्बई में होता है, इसके अध्यक्ष डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। उन्नीस सौ तेईस वाला जो है दिल्ली में होता है, इसके अध्यक्ष मौलाना अबुल कलाम आजाद थे और ये जो विशेष सत्र था। उन्नीस सौ तैंतीस वाला जो है कलकत्ता में होता है, इसके अध्यक्ष नेली सेन गुप्ता थे। उसके बाद जो उन्नीस सौ अठारह वाला देख लीजिए, ये जो बम्बई में होती है, इसके अध्यक्ष रोमेश चंद्र दत्त थे। यहाँ पर जो है आगे पीछे हो गए, इसको ध्यान से इग्नोर कर लीजिएगा। उन्नीस सौ सैंतीस वाला जो है फैजपुर में, इसके अध्यक्ष पंडित जवाहरलाल नेहरू थे, इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। उन्नीस सौ छत्तीस वाला लखनऊ में होती, इसके अध्यक्ष भी पंडित जवाहरलाल नेहरू थे। उन्नीस सौ पच्चीस वाला जो है कानपुर में होती, इसके अध्यक्ष सरोजनी नायडू थे, इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। उन्नीस सौ चौदह वाला मद्रास में होती, इसके अध्यक्ष भूपेंद्र नाथ बोस थे। उन्नीस सौ उनतीस वाला आगे यहाँ पर लाहौर में, जिसके अध्यक्ष पंडित जवाहरलाल नेहरू थे, इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। उन्नीस सौ इकतीस वाला यह कराची में, जिसके अध्यक्ष सरदार वल्लभ भाई पटेल थे, इंपॉर्टेंट है। उन्नीस सौ उनचालीस वाला और अड़तीस वाला ये त्रिपुरी में हुआ था, इसके अध्यक्ष सुभाष चंद्र बोस थे, इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। उन्नीस सौ चालीस वाला रामगढ़ में इसके अध्यक्ष मौलाना अबुल कलाम आजाद थे। और या फिर से देखिए उन्नीस सौ अड़तीस वाला हरिपुरा में हुआ था और उन्नीस सौ उनचालीस वाला त्रिपुरी में हुआ था, इन दोनों का अध्यक्ष जो है सुभाष चंद्र बोस थे। उसके बाद जो है उन्नीस सौ छियालीस में इसके अध्यक्ष जेपी कृपलानी थे और ये जो है चौवनवें नंबर का सत्र था और ये जो मेरठ में हुआ था, कहाँ हुआ था? उन्नीस सौ छियालीस वाला मेरठ में हुआ था और इसके अध्यक्ष जो जेपी कृपलानी थे। उसके बाद जो उन्नीस सौ अड़तालीस में जो हुआ था यह जयपुर में हुआ था, इसके अध्यक्ष बी पट्टाभी सीतारामैया थे, इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। उन्नीस सौ पचास वाला जो है यह नासिक महाराष्ट्र में, इसके अध्यक्ष पुरुषोत्तम दास टंडन थे। उन्नीस सौ इक्यावन वाला इसके अध्यक्ष पंडित जवाहरलाल नेहरू थे और इसके जो है नई दिल्ली में हुआ था। उसके बाद उन्नीस सौ तिरपन में भी पंडित जवाहरलाल नेहरू थे और यह हैदराबाद में हुआ था। उसके बाद ये इंपॉर्टेंट नहीं क्योंकि एसएससी अब जो है इसके बाद वाला जो है स्वतंत्रता के बाद वाला नहीं पूछ रहा है, इसको मैं स्क्रॉल कर रहा हूँ, आप अगर पढ़ना चाहिए तो पढ़ लीजिएगा और फिर भी इसका पीडीएफ मैं दे दूंगा। आप चलिए क्वेश्चन पर आते हैं।
अब चलिए कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट है वो सभी जो बार बार एसएससी के एग्जाम में पूछा जाता है वो कब सभी कवर करते हैं। अठारह सौ पचासी में जो पहले सत्र में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के उद्देश्यों को रूपरेखा तैयार किया गया था। अठारह सौ छियासी में दूसरे सत्र में कांग्रेस ने पूरे भारत में प्रांतीय कांग्रेस समिति की स्थापना करने का निर्णय लिया था। अठारह सौ सतासी में इस अधिवेशन में सैयद बदरुद्दीन तैयब जी कांग्रेस के पहले मुस्लिम अध्यक्ष चुने गए थे और कांग्रेस ने मुसलमानों से स्वतंत्रता संग्राम में अन्य राष्ट्रीय नेताओं के साथ हाथ मिलाने की अपील भी किया था। इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। अगर पूछा जाए पहले मुस्लिम अध्यक्ष कौन थे, बदरुद्दीन तैयब जी थे। अठारह सौ अठासी में जॉर्ज यूल जो है इंडियन नेशनल कांग्रेस के पहले अंग्रेजी अध्यक्ष बने थे। अठारह सौ बिरानवे भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के आठवें सत्र में ब्रिटिश सरकार द्वारा पेश किए गए अठारह सौ बिरानवे के भारतीय परिषद अधिनियम ने कांग्रेस के इस आधार पर आलोचना किया कि भारतीयों को अपने प्रतिनिधि चुनने के अधिकार से वंचित कर दिया गया था। और अठारह सौ छियानवे बारहवें सत्र में कांग्रेस ने अंग्रेजों के खिलाफ एक प्रस्ताव पारित किया जिसमें उन पर अकाल का आरोप लगाया गया, जिसने तब देश के कई हिस्सों को तबाह कर दिया था। कांग्रेस congress अधिवेशन में पहली बार राष्ट्रीय गीत भी अठारह सौ छियानवे में गाया गया था। अठारह सौ संतानवे में अमरावती अधिवेशन में कांग्रेस ने देशद्रोह के आरोप में बाल गंगाधर तिलक की गिरफ्तारी की आलोचना किए थे। अठारह सौ निन्यानवे में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के पंद्रहवें अधिवेशन में भू राजस्व के अस्थायी निर्धारण की मांग किया गया था। इसके अलावा कांग्रेस ने भारत में ब्रिटिश सरकार से भारत से इंग्लैंड में धन की निकासी को रोकने का भी मांग किया गया था। उन्नीस सौ चार में बम्बई सत्र में कांग्रेस ने लॉर्ड कर्जन के खिलाफ विरोध किया क्योंकि उन्होंने तिब्बत में अपनी आगे की नीति के लिए भारतीय राजस्व का उपयोग करके और बंगाल के विभाजन करने में उनके प्रस्ताव के खिलाफ नियमों का उल्लंघन किया था। उन्नीस सौ छह में कलकत्ता में हुए बाईसवें भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अधिवेशन में पहली बार स्वराज शब्द का उल्लेख किया गया है। उन्नीस सौ सात में सूरत अधिवेशन में कांग्रेस में दो विभाजन हो गया, ये सुरेंद्र बनर्जी और गोपाल कृष्ण गोखले के नेतृत्व वाली नरमपंथी और बाल गंगाधर तिलक वाला और लाल लाजपत राय वाले और बिपिन चंद्र वाले के नेतृत्व में चरमपंथी का उद्भव हुआ था। उन्नीस सौ आठ में कांग्रेस के तेईसवें सत्र में कांग्रेस का संविधान बनाया गया था। उन्नीस सौ नौ में लाहौर अधिवेशन में कांग्रेस ने उन्नीस सौ नौ में के भारतीय परिषद अधिनियम के प्रावधान का विरोध किया, जिसमें धर्म के आधार पर अलग निर्वाचक मंडल का प्रस्ताव था। उन्नीस सौ ग्यारह में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के कलकत्ता अधिवेशन में पहली बार राष्ट्रीय गान जनमन का पाठ किया गया। इंपॉर्टेंट याद रखिएगा, उन्नीस सौ ग्यारह में पहली बार राष्ट्रगान गाया गया था। उन्नीस सौ पंद्रह में बॉम्बे अधिवेशन में उग्रवादियों को कांग्रेस में वापस लाने के लिए कांग्रेस के संविधान में उपयुक्त परिवर्तन किया गया। उन्नीस सौ सोलह में नरमपंथी और चरमपंथी एकजुट हुए और उग्रवादियों को लखनऊ अधिवेशन में कांग्रेस में शामिल किया गया। इसके अलावा कांग्रेस ने मुस्लिम लीग के साथ लखनऊ समझौते पर हस्ताक्षर किया था। उन्नीस सौ सत्रह देखिए, एनी बेसेंट कलकत्ता अधिवेशन में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की पहली महिला अध्यक्ष बनी थी। उन्नीस सौ में बॉम्बे में आयोजित विशेष सत्र में कांग्रेस ने टिप्पणी की मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार निराशाजनक है और भारत के लोगों के लिए आधिकारिक घोषणा की मांग किया। उन्नीस सौ उन्नीस में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के चौंतीसवें अधिवेशन में कांग्रेस ने जलियांवाला बाग हत्याकांड की निंदा किया और इसमें मारे गए लोगों के साथ अपनी गहरी एकजुटता व्यक्त किया। 1920 में नागपुर अधिवेशन में कांग्रेस ने असहयोग आंदोलन को तेज करने का फैसला किया और उसने भारतीय व्यापारी विदेश व्यापारों को बहिष्कार करने का आग्रह भी किया। 1921 में इस अधिवेशन में हसरत मोहानी ने पूर्ण स्वतंत्रता की मांग किए थे। 1922 में कांग्रेस के गया अधिवेशन में सी आर दास द्वारा स्वराज पार्टी का गठन किया गया था। 1924 में बेलगांव में आयोजित भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के एकमात्र सत्र था जिसमें जो है महात्मा गांधी इसके अध्यक्ष थे। 1925 में कानपुर अधिवेशन में सरोजिनी नायडू इंडियन नेशनल कांग्रेस के पहली भारतीय महिला अध्यक्ष बनी थी। 1927 में इस अधिवेशन में कांग्रेस ने साइमन कमीशन का बहिष्कार करने का निर्णय लिया और कांग्रेस के लक्ष्य के रूप में पूर्ण राष्ट्रीय स्वतंत्रता को अपनाया था। 1928 में तैंतालीसवें सत्र पहली अखिल भारतीय युवा कांग्रेस अस्तित्व में आया। उन्नीस सौ उनतीस में इस अधिवेशन में कांग्रेस ने पूर्ण स्वराज के लिए एक प्रस्ताव पारित किया और कांग्रेस कार्य समिति के समय में सविनय अवज्ञा आंदोलन शुरू करने के लिए अधिकृत किया था। 1931 में कांग्रेस ने मौलिक अधिकार और राष्ट्रीय आर्थिक कार्यक्रम पर एक प्रस्ताव पारित किया और कांग्रेस के कराची अधिवेशन में गांधी इरविन समझौते का भी समर्थन किया था। 1934 में अड़तालीसवें अधिवेशन में कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी का गठन हुआ था। 1936 में पंडित जवाहरलाल नेहरू ने भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस में समाजवाद को अपने लक्ष्य के रूप में अपनाने का आग्रह किया था। उन्नीस सौ सैंतीस में जलगांव के फैजपुर में ग्रामीण क्षेत्र में पहली बार राष्ट्रीय कांग्रेस का अधिवेशन हुआ था। उन्नीस सौ अड़तीस में पंडित जवाहरलाल नेहरू की अध्यक्षता में राष्ट्रीय योजना समिति की स्थापना किया गया और पूर्ण स्वराज की मांग करते हुए जवाहरलाल नेहरू ने और हरिपुरा प्रस्ताव पारित किया था। 1940 में रामगढ़ अधिवेशन में कांग्रेस ने लोगों के संदर्भ में बिना भारत के एक जुझारू देश के रूप में घोषित करने का विरोध किया और यह भी घोषित किया कि पूर्ण स्वतंत्रता से कम कुछ भी स्वीकार नहीं किया जाएगा। अब चलिए एसएससी और रेलवे के एग्जाम में जितने भी प्रश्न पूछे गए वो सभी फटाफट कवर कर लेते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन देखिए, स्वराज शब्द का प्रयोग सबसे पहले दादा भाई नौरोजी ने किया था, कांग्रेस के कलकत्ता अधिवेशन में किए थे। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम महिला अध्यक्ष कौन थी? एनी बेसेंट थी। अगर यहाँ पर भारतीय पूछा जाता तो यहाँ पर सरोजिनी नायडू होगा, लेकिन अगर भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम महिला अध्यक्ष पूछा जाए तो एनी बेसेंट हो जाएगा। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के चरखा चिन्ह के साथ खादी द्वारा बनाया गया तिरंगा झंडा अपनाया गया था, उन्नीस सौ इकतीस के कराची अधिवेशन में अपनाया गया था। उन्नीस सौ उनचालीस के त्रिपुरी कांग्रेस के राष्ट्रपति चुनाव में पट्टाभी सीतारामैया को हराया था, सुभाष चंद्र बोस ने हराए थे। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का स्थापना कब हुआ? 1850 में। भारत छोड़ो प्रस्ताव को अखिल भारतीय कांग्रेस के कमेटी द्वारा स्वीकार किया गया था बम्बई अधिवेशन में। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का दूसरा वार्षिक अधिवेशन आयोजित हुआ था कलकत्ता में अठारह सौ छियासी में। All India Trade Union Congress के पहले अध्यक्ष कौन थे? लाला लाजपत राय थे। कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी की स्थापना हुआ था उन्नीस सौ चौंतीस में हुआ था। वंदे मातरम का पहला गाया जाने वाला कांग्रेस के कलकत्ता अधिवेशन में जिसकी अध्यक्षता किसने किया था? रहमतुल्लाह एम सयानी ने किए थे। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का कलकत्ता अधिवेशन 1917 की अध्यक्षता किसने किया था? एनी बेसेंट द्वारा किया गया था। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का प्रथम अधिवेशन बॉम्बे में हुआ था। congress अधिवेशन यानी कि मद्रास अठारह सौ सतासी की अध्यक्षता करने वाले प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष कौन थे? बदरुद्दीन तैयब जी थे। पूर्ण स्वराज की मांग को किसकी अध्यक्षता में लाहौर अधिवेशन को उन्नीस सौ उनतीस में औपचारिक रूप से दिया गया था? जवाहरलाल नेहरू की अध्यक्षता में किया गया था। अठारह सौ पचासी में आयोजित कांग्रेस के प्रथम अधिवेशन के अध्यक्ष कौन थे? उमेश चंद्र बनर्जी थे। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के एकमात्र अध्यक्ष जिन्होंने निर्वाचित होने के बाद भी अध्यक्ष पद से इस्तीफा दे दिया था, सुभाष चंद्र बोस ने दे दिए थे। सूरत में कांग्रेस के वार्षिक अधिवेशन की अध्यक्षता किसने किया था? रास बिहारी घोष उन्नीस सौ सात में किए गए थे। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना अठारह सौ पचासी में ए ओ ह्यूम के द्वारा किया गया था। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस और मुस्लिम लीग ने एक समझौते पर हस्ताक्षर करके अलग निर्वाचन क्षेत्रों को स्वीकार किया लखनऊ अधिवेशन 1916 में। कांग्रेस उग्रवादी और नरमपंथी खेमों में विभाजित हो गया। सूरत अधिवेशन 1907 में विभाजन हो गया। उन्नीस सौ अड़तीस में राष्ट्रीय योजना समिति के अध्यक्ष कौन थे? जवाहरलाल नेहरू थे। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का पहला ग्रामीण अधिवेशन आयोजित हुआ था फैजपुर महाराष्ट्र में। सितंबर 1920 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने अपना विशेष अधिवेशन आयोजित किया था कलकत्ता में। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने पहली बार आधिकारिक तौर पर संविधान सभा की मांग किया था 1935 में। उन्नीस सौ चौंतीस में भारत के लिए संविधान सभा के विचार का प्रस्ताव पहली बार रखा गया था एम एन राय के द्वारा। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के दूसरे अधिवेशन अठारह सौ छियासठ के कलकत्ता अध्यक्ष कौन थे? दादा भाई नौरोजी थे। यहाँ पर जो अठारह सौ छियासी होगा, यहाँ पर गलत मिस्टेक हो गया है। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अंतिम लक्ष्य के रूप में स्वराज की घोषणा दादा भाई नौरोजी ने किया था कलकत्ता अधिवेशन में। अखिल भारतीय कांग्रेस ने पूर्ण स्वराज की मांग को औपचारिक रूप दिया था लाहौर अधिवेशन उन्नीस सौ उनतीस में। कांग्रेस और मुस्लिम लीग ब्रिटिश शासन के खिलाफ एक संयुक्त मोर्चा बनाने पर सहमत हुए थे लखनऊ अधिवेशन 1916 में। एनी बेसेंट कांग्रेस की पहली महिला अध्यक्ष थी जिन्होंने अध्यक्षता किया था कलकत्ता अधिवेशन 1917 की। कांग्रेस ने मद्रास अधिवेशन भारत के लिए एक संविधान का मसौदा तैयार करने के लिए एक सर्वदलीय सम्मेलन की स्थापना किया था उन्नीस सौ सत्ताईस में। पूर्ण स्वराज प्रस्ताव उन्नीस सौ उनतीस लाहौर अधिवेशन में पारित हुआ था जवाहरलाल नेहरू की अध्यक्षता में। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस विभाजन में उन्नीस सौ सात में हुआ था, सूरत अधिवेशन में हुआ था। बदरुद्दीन तैयबजी ने कांग्रेस को अध्यक्ष के रूप में संबोधित किया था अठारह सौ सतासी के मद्रास अधिवेशन में। प्रथम मुस्लिम और कांग्रेस के तीसरे अध्यक्ष कौन थे? बदरुद्दीन तैयब जी थे। कांग्रेस की स्थापना अठारह सौ पचासी में बॉम्बे में हुआ था, बहत्तर प्रतिनिधियों के साथ हुआ था।
भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? डब्ल्यू सी बनर्जी थे, यानी कि उमेश चंद्र बनर्जी थे। कांग्रेस और मुस्लिम लीग के बीच लखनऊ समझौते पर हस्ताक्षर किया गया था 1916 में। 1915 के बॉम्बे अधिवेशन में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष कौन थे? सत्येंद्र प्रसाद सिन्हा थे। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम भारतीय महिला अध्यक्ष कौन थी? सरोजिनी नायडू। देखिए यहाँ पर भारतीय महिला आ गया तो सरोजिनी नायडू बिल्कुल होगा। ये जो है कानपुर अधिवेशन 1925 हो जाएगा। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के दूसरे अधिवेशन में भाग लिया था, 434 प्रतिनिधियों ने भाग लिया था। जॉर्ज यूल इलाहाबाद के कांग्रेस अधिवेशन की अध्यक्षता कब किए थे? 1888 में। कांग्रेस का कराची अधिवेशन आयोजित हुआ था 1931 में। इसके अध्यक्ष जो है सरदार वल्लभ भाई पटेल थे। उन्नीस सौ अड़तीस और उनचालीस में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष कौन थे? सुभाष चंद्र बोस थे। कांग्रेस के अध्यक्ष के रूप में उन्नीस सौ तेईस में चुने गए सबसे कम उम्र के 35 वर्ष के व्यक्ति कौन थे? अबुल कलाम आजाद थे। उन्नीस सौ सैंतालीस में जब भारत की आज़ादी मिला तब भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष कौन थे? जे बी कृपलानी थे। भारत का राष्ट्रगान जनगण मन पहली बार गाया गया था कलकत्ता अधिवेशन 1911 में। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का प्रथम अधिवेशन कब हुआ था? बम्बई 1885 में। कांग्रेस कार्य समिति ने भारत छोड़ो प्रस्ताव उन्नीस सौ बयालीस को अपनाया था वर्धा में। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का गठन किया गया था एओ ह्यूम के द्वारा। कांग्रेस ने स्वराज की प्राप्ति का आह्वान किया था 1906 के अधिवेशन कलकत्ता में। उन्नीस सौ इकतीस में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष कौन थे? वल्लभ भाई पटेल थे। श्री अरविंद घोष, बाल गंगाधर तिलक, विपिन चंद्र पाल और राष्ट्रवादी चरमपंथी नेता कौन थे? ये सभी जो है भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के थे। दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस का लाहौर अधिवेशन कांग्रेस का वार्षिक महत्वपूर्ण था पूर्ण स्वराज की प्रति प्रतिबद्धता के कारण। कांग्रेस अधिवेशन में पहली बार राष्ट्रगान गाया गया था 1911 के कलकत्ता अधिवेशन में। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? उमेश चंद्र बनर्जी थे। कांग्रेस के लखनऊ अधिवेशन में नरम दल और गरम दल के नेता एकजुट हुए थे 1916 में। 1916 में कांग्रेस के लखनऊ अधिवेशन की अध्यक्षता किया था अंबिका चरण मजमूदार ने। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष कौन थी? एनी बेसेंट थी। वर्ष उन्नीस सौ सैंतीस में कांग्रेस का अधिवेशन पहली बार हुआ था, फैजपुर गांव में हुआ था। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने पहली बार 26 जनवरी को स्वतंत्रता दिवस के रूप में मनाया था 1930 में। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम भारतीय महिला अध्यक्ष कौन थी? सरोजिनी नायडू हो जाएगा। ताप्ती नदी के तट पर भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस दो समूह में विभाजित हो गया सूरत अधिवेशन 1907 में। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम महासचिव कौन थे? एओ ह्यूम थे। कांग्रेस अधिवेशन में वंदे मातरम गाने वाली पहली मुस्लिम महिला कौन थी? रेहाना तैयब जी थी। अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी ने भारत छोड़ो प्रस्ताव पारित किया था 8 अगस्त 1942 को। 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष कौन थे? जे बी कृपलानी थे। कलकत्ता अधिवेशन 1920 की अध्यक्षता किया था लाला लाजपत राय ने। गांधी जी की खिलाफत और स्वराज के लिए दोहरे उद्देश्य वाले असहयोग आंदोलन का नेतृत्व किया था कलकत्ता अधिवेशन 1920 में। आज़ादी से पहले लगातार छह वर्षों तक कांग्रेस के अध्यक्ष रहने वाले एकमात्र व्यक्ति कौन है? मौलाना अबुल कलाम आजाद थे। इंडियन नेशनल कांग्रेस के गठन के संबंध में सुरक्षा वाल्व सिद्धांत दिया था लाला लाजपत राय ने।
सुभाष चंद्र बोस उन्नीस सौ उनचालीस में त्रिपुरी अधिवेशन में किसे पराजित करके कांग्रेस के अध्यक्ष के रूप में फिर से चुने गए थे? पट्टाभी सीतारामैया को हराए थे। 1907 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष कौन थे? रास बिहारी घोष थे। अठारह सौ नब्बे के भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस अधिवेशन के कलकत्ता के संबोधित करने वाले पहली नेत्री कौन थी? कादम्बनी गांगुली थी। इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। दिसंबर अठारह सौ पचासी में बम्बई में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम अधिवेशन में भाग लिया था बहत्तर प्रतिनिधियों ने। कांग्रेस दो गुटों में विभाजित हो गया था उन्नीस सौ सात के सूरत अधिवेशन में। नवंबर उन्नीस सौ उन्नीस में अखिल भारतीय खिलाफत सम्मेलन हुआ था दिल्ली में। उन्नीस सौ पाँच में कांग्रेस के मंच से स्वराज का दावा प्रस्तुत किया था गोपाल कृष्ण गोखले ने। अखिल भारतीय ट्रेड यूनियन कांग्रेस का प्रथम अध्यक्ष कौन थे? लाला लाजपत राय थे। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के गठन के दौरान भारत के वायसराय कौन थे? लॉर्ड डफरिन थे। अठारह सौ पचासी में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम अध्यक्ष भूमेश चंद्र बनर्जी थे। ऑल इंडिया फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना उन्नीस सौ उनचालीस में सुभाष चंद्र बोस द्वारा किया गया था। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की पहली बैठक अठारह सौ पचासी में बम्बई में हुआ था। महात्मा गांधी पहली बार कांग्रेस के मंच से मंच पर उपस्थित हुए थे उन्नीस सौ एक के कलकत्ता अधिवेशन में। बहुत लोग यहाँ पर उन्नीस सौ चौबीस क्लिक कर देंगे, लेकिन मंच पर उपस्थित हुए थे उन्नीस सौ एक में और अध्यक्षता किए थे उन्नीस सौ चौबीस के बेलगांव अधिवेशन की। कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी की स्थापना उन्नीस सौ चौंतीस में हुआ था। कांग्रेस के भीतर स्वराज पार्टी उन्नीस सौ तेईस की स्थापना किया गया था मोतीलाल नेहरू और सी आर दास के द्वारा। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के एकमात्र अध्यक्ष कौन थे जिन्होंने निर्वाचित होने के बाद भी अध्यक्ष पद से इस्तीफा दे दिए थे? सुभाष चंद्र बोस ने इस्तीफा दे दिए। उन्नीस सौ अट्ठाईस में भारत का संविधान यानी कि नेहरू रिपोर्ट तैयार किया गया था मोतीलाल नेहरू के द्वारा। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का पहला ग्रामीण अधिवेशन आयोजित हुआ था फैजपुर उन्नीस सौ छत्तीस महाराष्ट्र में। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने अपने तिरंगे झंडे को केंद्र में चरखे का इस्तेमाल किया था उन्नीस सौ इकतीस में कराची अधिवेशन में। असहयोग आंदोलन के दौरान चौरी चौरा पाँच फरवरी उन्नीस सौ बाईस की घटना हुआ था, संयुक्त प्रांत में हुआ था। राष्ट्रीय गीत वंदे मातरम पहली बार कांग्रेस अधिवेशन कलकत्ता में गाया गया था अठारह सौ छियानवे के कलकत्ता अधिवेशन में। जब भारत को स्वतंत्रता मिला तब भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष कौन थे? जे बी कृपलानी थे। जवाहरलाल नेहरू को कांग्रेस के लाहौर अधिवेशन के अध्यक्ष रूप में चुना गया था उन्नीस सौ उनतीस में। सुभाष चंद्र बोस उन्नीस सौ अड़तीस में कांग्रेस के अधिवेशन के अध्यक्ष चुने गए थे हरिपुरा से। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के लाहौर अधिवेशन में छब्बीस जनवरी को स्वतंत्रता दिवस के रूप में अपनाया गया था, एक जो इकतीस दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस को आयोजित ही हुआ था। जनगण मन पहली बार उन्नीस सौ ग्यारह के कांग्रेस के किस अधिवेशन में गाया गया था? कलकत्ता अधिवेशन में। दिसंबर उन्नीस सौ सात में सूरत में राष्ट्रवादी प्रतिनिधियों के सम्मेलन की अध्यक्षता किया था श्री अरविंदो ने। महारानी गायत्री देवी सदस्य थी स्वतंत्र पार्टी की। एनी बेसेंट मूलतः रहने वाली थी आयरलैंड की। चंपारण सत्याग्रह विरुद्ध था ब्रिटिश बागान मालिक और नील की खेती के खिलाफ। अब भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के बम्बई अठारह सौ पचासी की स्थापना किया था एओ ह्यूम ने। कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष एनी बेसेंट थी। कांग्रेस की अध्यक्ष बनने वाली पहली भारतीय महिला सरोजनी नायडू थी।
एक राजनीतिक संगठन के रूप में कांग्रेस का विघटन और उसके स्थान पर लोक सेवक संघ का सुझाव दिया गया था एम के गांधी यानी कि महात्मा गांधी के द्वारा। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने औपनिवेशिक भारत में पहली बार स्वतंत्रता दिवस मनाया था 26 जनवरी 1930 को। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के पहले अधिवेशन के अध्यक्ष कौन थे? उमेश चंद्र बनर्जी थे। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने अपने लाहौर अधिवेशन में पूर्ण स्वराज प्रस्ताव पारित किया उन्नीस दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस को। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के बारे में सुरक्षा वाल्व सिद्धांत सबसे पहले दिया था यो होम द्वारा। मौलिक अधिकारों और आर्थिक कार्यक्रम पर पहली बार प्रस्ताव पारित किया गया था कांग्रेस के कराची अधिवेशन 1931 में। कांग्रेस का सूरत विभाजन हुआ था 1907 में। कलकत्ता अधिवेशन 1906 में भारत के लिए स्वराज का झंडा फहराया था दादा भाई नौरोजी द्वारा। 1922 में हुए भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के गया अधिवेशन के अध्यक्ष कौन थे? चित्तरंजन दास थे। अठारह सौ सत्तानवे के भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अमरावती अधिवेशन के तीन दिवसीय बफूनरी किसके द्वारा बुलाया गया था? सी शंकरन नायर के द्वारा। कांग्रेस सम्मेलन एक शिक्षित भारतीय का वार्षिक राष्ट्रीय महोत्सव है, ऐसा कहा गया था लाला लाजपत राय के द्वारा। तो ये जितने भी प्रश्न थे सारे कंप्लीट हो गए। अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक जरूर कर दीजिएगा, अगर ना है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। इसी प्रकार आपको STATIC GK के सारे कंप्लीट वीडियो जो है प्लेलिस्ट में मिल जाएगा, जाकर देख लीजिएगा। उसमें मैंने बहुत सारे वीडियो दिए हुए हैं STATIC GK, वो सारे आप कवर कर लीजिएगा, आपका जो टोटल जो है कवर हो जाने का। और इन सभी का पीडीएफ जो आपको टेलीग्राम चैनल मिल जाएगा, लिंक जो है वीडियो को डिस्क्रिप्शन में दिया गया, जाकर ज्वाइन जरूर कर लीजिएगा। और जो है टेक्स्ट बुक पासपोर्ट का लिंक जो है वो भी वीडियो को डिस्क्रिप्शन में दिया गया, जाकर जरूर परचेज कर लीजिएगा। मात्र आपको जो है चार सौ उनतालीस में मिल जाएगा। कूपन कोड जो है एक्स पी बासठ उनसठ जरूर यूज कर लीजिएगा। तो चलिए मिलते हैं नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।